चलने से पहले एक बता देते हैं कि जैसे कि आपका पता होगा कि exam date आपको पता चल गया होगा, ठीक है। तो exam date में अपना पहले जो आपने इस डाउनलोड किया है या तो नहीं किया है तो अभी देख लें, जिसमें आपका नाम सही होना चाहिए, फादर्स नेम सही होना चाहिए, ठीक है। जो आपने पता लिखा है वो आपका दम एक्यूरेट होना चाहिए। रजिस्ट्रेशन नंबर वो देंगे, रोल नंबर वो देंगे, exam तिथि आपको ध्यान से याद रखना होगा, ठीक है। ये बात आप समझ लें। साथ ही आपको किस पाली में है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये ज़रूर याद रखें, फोर्थ, ठीक है। और समय कब से कब है ये भी याद करें। आपका exam सेंटर कहाँ है ये याद रखें, और आपका फॉर्म एक्सेप्ट है क्या नहीं ये आपको यहाँ दिखला देगा, ठीक है। तो जैसे कि इस बंदे का हमने आपको दिखला रहा था, तो इनका आपको exam है सत्ताईस तारीख को, तो इनका डाउनलोड होगा कब, तेईस तारीख को, चार दिन पहले डाउनलोड होगा। तो फ्रेंड आप भी डाउनलोड कर सकते हैं इसी प्रकार। इसके लिए अगर आपको वीडियो अलग से चाहिए तो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, मैंने उसको अलग से भी वीडियो अपलोड कर दिया है। अब चलते हैं आगे इसके टॉपिक्स की ओर। तो आज का हमारा पहला टॉपिक है कितने नंबर पर वर्दी मिल जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ी ये बात है, यानी आपका कट ऑफ यानी अस्सी क्वेश्चन तो आपका होता है, ठीक है। तो आपको कितना अंक लाना होगा ये सबसे बड़ी बात होती है, ठीक है। तो जैसे कि फ्रेंड सबसे पहले हम आपको बता दें कि आपने already previous year cut off तो देख लिए होंगे, नहीं तो मैंने उस पर भी वीडियो आपको बना दिया है, वो भी आप जाकर देख सकते हैं। साथ ही सबसे पहले एक बात बता दें, अस्सी नंबर में आपको टारगेट करना होगा कि हमको कम से कम साठ अंक लाना है। अगर साठ अंक आ जाता है, ठीक है, कम से कम बोल रहे हैं, अधिक आप अच्छा लाइए और बेस्ट है, इसलिए कि प्रत्येक सेक्शन में आपको कम से कम सोचिए कि पंद्रह करके हैं। जैसे आपका रीजनिंग में होता है क्या है, रीजनिंग में जैसे बीस क्वेश्चन है, तो ऐसे भी मेरे भाई हैं जो बीस में बीस लाते हैं और अठारह तक आ जाता है सभी भाइयों का, ठीक है। और यही हिंदी की बात कर ले, हिंदी में भी अठारह उन्नीस आराम से आ जाता है मेरे भाइयों का, ठीक है। और मैथ की बात कर ले तो मैथ में कम से कम आपको सत्रह अठारह उन्नीस तक भी किसी किसी जाता है, लेकिन अब अगर आप मैथ कमज़ोर भी है तो पंद्रह जरूर करके आए, ठीक है।
फिर बचता है आपका, देखिए रीजनिंग हो गया, हिंदी हो गया, मैथ हो गया, अब मेन बचता है मुद्दा जीके और जीएस का, ठीक है। जीके और जीएस में आपका कोई मेरा ऐसा भाई नहीं है जिसका आपको हम कहें कि 20 में 20 सही हो जाए, ठीक है। इसलिए अगर आप इधर कम भी लाते हैं, 12 भी लाते हैं, तो आपका स्कोर अच्छा रहने वाला है, ठीक है। इसलिए कि आप उधर रीजनिंग में 18 कर जाते हैं, मैथ में, हिंदी में भी आप 18 17 कर जाते हैं, मैथ में 15 भी करते हैं, इधर 12 भी करते हैं, तो आपको अच्छा खासा अंक हो जाएगा। आपको एक मैं बात बता दूं, अगर आप रीजनिंग में 18 क्वेश्चन करके आते हैं, ठीक है, कितना 18 क्वेश्चन करके आते हैं, अगर आप हिंदी में 17 भी करके आते हैं, ठीक है, तो 17 और 18 हिंदी और रीजनिंग ये अच्छा खासा मार्क्स उठाता है। फिर हमारा बच गया मैथ, मैथ में अगर आप 15 भी क्वेश्चन कर लेते हैं तो आपको अच्छा खासा मिलेगा। और जीके जीएस में ज़्यादा नहीं, आप 12 भी कर देते हैं तो भी ये अच्छा है, तब पर भी आपका 62 अंक हो जाएगा, ठीक है। ये बात को आपको ध्यान रखना। ये तो क्या हो गया, मेरे ऐसे भाई हैं जिनका क्वेश्चन सभी बन रहा है उसके लिए, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि आपका अगर क्वेश्चन न बने, आपकी तैयारी में कुछ त्रुटि हो गो या किसी कारणवश आप तैयारी कर नहीं पाए तो क्या करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। तो अगला हमारा क्वेश्चन है सारे कमेंट भाई में, कम प्रश्न बने तो क्या करें, ठीक है। अगर कम क्वेश्चन बने तो हमको क्या करना चाहिए। तो सब कम कितना, अगर आपका 20 में मान लीजिए 10 बनाते हैं, ठीक है, सब में 10-10 ही मानते हैं, तब पर भी आप 40 बना सकते हैं कि नहीं, 40 अंक बना दीजिएगा, ठीक है। ये आप सोचना है। अगर आप 40 भी बना देते हैं तब पर भी आपका 40 अंक तो कट गया, ठीक है। तो 40 दूनी का 80, ठीक है, 80 अंक पर आपका सिलेक्शन, कोई भी आपके जोन का 80 पर सिलेक्शन, आपका जोन का कितना कट ऑफ गया आप देख लीजिएगा, लेकिन 80 पर सिलेक्शन नहीं होने वाला है, ठीक है। और साथ ही आपको बता दूं निगेटिव मार्किंग है, तो 80 पर तक सिलेक्शन होगा नहीं। तो इसलिए आपको मैं एक राय देता हूं अपनी तरफ से, आप इस पर जरा सोचिएगा। अगर 40 अंक ही आपको बना, उससे आगे आपसे बढ़ नहीं रहा है, समय भी आपका झटझट निकल रहा है, आप सोच क्या रहे हैं, 40 पर सिलेक्शन होगा नहीं, आप भी जानती हैं। तो देखिए मेरी राय है, आप अपना राय कमेंट जरूर करके बताइएगा। देखिए अगर आपका 40 क्वेश्चन छोड़ भी देते हैं और 40 बना भी देते हैं तो सिलेक्शन नहीं होगा। अगर आप यही क्वेश्चन आपसे अगर बन जाए 55 के आसपास, 55 के आसपास बन जाए तो आप ज़रूर छोड़ दीजिएगा, उससे आगे निगेटिव टच नहीं करिएगा, ठीक है। अगर आपसे नहीं बने तो क्या करना है, सिंपली आपको 40 ही बन रहा है, 40 से 45 भी बन जाए तो समझ जाइए कि आपको रिजल्ट नहीं होगा, ठीक है।
तो अब क्या करना है, तो इससे जो बचेगा हम तो कहेंगे सारा क्वेश्चन को आपको रंग देना है, ठीक है। अस्सी का अस्सी क्वेश्चन को रंग देना है कि आपने चालीस क्वेश्चन तो कर लिया, चालीस दूनी का अस्सी अंक पर तो आपका सिलेक्शन होने वाला नहीं है, बचा इधर चालीस अंक, ठीक है। चालीस क्वेश्चंस में से आपको, ठीक है, चालीस क्वेश्चंस में अगर आपका भूल चूक से पच्चीस भी क्वेश्चन इधर सही हो जाता है, ठीक है, पच्चीस को भी क्वेश्चन सही आ जाता है तो कितना हो जाएगा, पच्चीस दूनी का पचास इधर हो जाएगा अंक, और इधर चालीस दूनी का अस्सी अंक हो जाएगा, ठीक, नहीं पच्चीस क्वेश्चन पचास अस्सी हो जाएगा, टोटल आपका एक सौ बीस। और अगर निगेटिव मार्किंग कटेगा तो कितने अंकों का कटेगा, पंद्रह अंकों का केवल निगेटिव मार्किंग कटेगा ना, कितने अंकों का कटेगा, केवल पंद्रह अंक का निगेटिव मार्किंग कटेगा। जो आपका पंद्रह में आपका निगेटिव मार्किंग कितना, पंद्रह और इधर सात, अगर आपका मोटा मोटी देखा जाए तो बीस अंक कटता भी है तो पर भी आपका सौ अंक मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपसे कुछ अच्छा खासा इसमें सही हो जाए तो इसमें और भी आपका अगर छब्बीस सही हो जाए, अगर कि, किसी कारणवश किसी भाई का बीस भी सही हो तो अब क्या, तब पर भी आपको चालीस अंक इधर मिलेगा, ठीक है। इसलिए मैंने बताया उन भाइयों के लिए कि जिनका अगर आपका कम नंबर है, ठीक है, आपने पढ़ाई नहीं की है, इसके लिए मैंने बताया कि अगर आपके पास चालीस ही क्वेश्चन बन रहा है तो इसको आप चालीस पर छोड़कर न आए, चालीस से कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, ठीक है। अब exam के दिन क्या करे ना करे, तो exam के दिन देखिए सिंपली बात, आप अपना एडमिट कार्ड दो कलर प्रिंट आउट में ले लीजिएगा, आपके पास पेन रख कर जाना है और फोटो, पेन वहाँ अंदर भी दिया जाता है लेकिन आप एक पेन रखिएगा तो उससे कोई नहीं होगा, तो आप अपना बाहर रख दीजिएगा। और फोटो दो जरूर लेकर जाना है। और आईडी प्रूफ में, आईडी प्रूफ में नाम, डेट ऑफ बर्थ और फादर्स नेम दम सही सही होना चाहिए, वही आप आईडी प्रूफ ले जाए, नहीं तो गेट के बाहर दौड़ने वाली प्रक्रिया आपकी हो जाएगी। और साथ ही बता दें आपको, प्लीज़ वहाँ जाकर एडमिट कार्ड और फोटो प्रिंट आउट के चक्कर में नहीं लगे, प्लीज़ घर से ज़रूर निकाल कर जाए। हमने जितने भी exam सेंटर पर देखे हैं तो ये गलती सारे लड़कों करते हैं, वहाँ मनमानी पैसा आपको दिया लिया जाता है और आप देते भी हैं। इससे आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप घर से ही अपना प्रिंट आउट फोटो ज़रूर लेकर जाएं। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही, लेकिन एक बात आपको जाते जाते कह के जरूर जाऊंगा कि exam के दिन आप अपनी सावधानी से समय से पहले पहुंच जाएं, आधा घंटा पहले पहुंचे, इसलिए आपकी जॉब का सवाल है, आपका सिलेक्शन इस बार जरूर हो जाएगा। तो साथ ही वीडियो में लाइक जरूर कर दें, वीडियो को चैनल सब्सक्राइब भी करना ना भूलें।